हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे channel B and B stock market में। फ्रेंड, साल में दो बार Nifty 50 की रीबैलेंसिंग होती है। इस बार अनुमान लगाया जा रहा है कि दो शेयर की एंट्री हो सकती है और अगर दो शेयर की एंट्री होगी तो जाहिर सी बात है दो शेयर के एग्जिट भी होना तय होगा। तो करते हैं इस बात पर डिस्कस, पर उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब माय चैनल, जिससे कि आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। Stock market के बड़े इन्वेस्टर्स में शामिल राधा किशन दमानी की एवेन्यू सुपरमार्ट, जिसे डी मार्ट के नाम से भी जाना जाता है, साथ ही नौकरी डॉट कॉम की पेरेंट कंपनी इन्फो एज जल्द ही Nifty 50 का हिस्सा बन सकती हैं। एवेन्यू सुपरमार्ट्स और इन्फो एज के stocks ने पिछले छह महीने में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और बेंचमार्क इंडेक्स को पीछे छोड़ा है। एवेन्यू सुपरमार्ट्स का मार्केट कैपिटलाइजेशन इन्फो एज से अधिक है। हालांकि दमानी की कंपनी फ्यूचर एंड ऑप्शन में शामिल नहीं है, जिससे इसके Nifty 50 में शामिल होने के चांसेस कम नजर आते हैं। इंडेक्स के रिव्यू में पिछले छह महीनों के दौरान stocks के एवरेज मार्केट कैपिटलाइजेशन के आधार पर ही उन्हें शामिल किया जाता है। इसमें कुछ अन्य आंकड़ों को भी देखा जाता है। brokerage फर्म आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने कहा है, इस ईयर फरवरी से average free float market capitalisation को देखते हुए एवेन्यू सुपरमार्ट्स के Nifty 50 में शामिल होने की उम्मीद है। हालांकि इसके लिए कंपनी को एफ एंड ओ सेगमेंट में आना होगा। इन्फो एज का दूसरा सबसे अधिक average free float market capitalisation है और ये एफ एंड ओ सेगमेंट में शामिल होने के कारण Nifty 50 का हिस्सा बन सकता है। पिछले छह महीने में एवेन्यू सुपरमार्ट्स का फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन चवालीस हजार दो सौ सैंतीस करोड़ रुपए और इन्फो एज का अड़तीस हजार नौ सौ तीन करोड़ रुपए रहा है। फ्रेंड, अगर ऐसा माना भी जाए कि इन दोनों ही कंपनी की एंट्री हो सकती है तो डेफिनेटली ऐसा जरूर होगा कि दो कंपनियों को एग्जिट होना तय होगा। तो ऐसे में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि अगर इन्फो एज और डी मार्ट अगर दोनों को ही इसमें एंट्री मिल जाती है तो इंडेक्स के रिव्यू में इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन या कोल इंडिया को बाहर किया जा सकता है। मेरी नज़र में इन्फो एज के ज़्यादा चांसेस है कंपैरेटिवली डी मार्ट के, और जैसा कि बड़े दिग्गज ऐसा कयास लगा रहे हैं कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन या कोल इंडिया को बाहर किया जा सकता है, अगर इनमें से कोई भी एक एग्जिट करता है तो इन्फो एज के चांसेस ज़्यादा हैं। आपको कौन सा शेयर ऐसा लगता है इन दोनों में से जो एंट्री कर सकता है, और साथ ही अगर ऐसा लगता है कि इन दोनों के अलावा कोई और शेयर है जो एंट्री ले सकता है Nifty 50 में, तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। कौन सा शेयर एग्जिट होगा, कौन सा एंट्री करेगा, ये तो रीबैलेंसिंग के बाद ही पता चलेगा। मेरी नज़र में डी मार्ट एंड नौकरी दोनों ही बहुत अच्छे shares हैं और इन्हें लॉन्ग टर्म तक के लिए होल्ड किया जा सकता है, और अगर ये Nifty 50 का पार्ट बनता है तो इनके शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।